नमस्ते फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए सिंपल सी काठियावाड़ की कढ़ी और खिचड़ी की रेसिपी लेके आई हूँ और इसे बहुत ही मैंने आसान तरीके से बना के आपको बताया। तो चलिए आज मैं आपके साथ कढ़ी और खिचड़ी की रेसिपी शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे हम सबसे पहले खिचड़ी बना के तैयार करते हैं। उसके लिए मैंने दो लेडल भर के चावल लिए हैं और एक लेडल दाल ली है। ये मूंग की छिलके वाली दाल है और जितना हम चावल लेते हैं उससे आधी हमें दाल लेनी है और इसे दो से तीन पानी से वॉश कर लेंगे। अब हम एक प्रेशर कुकर लेंगे और गैस की फ्लेम को चालू कर देंगे। अब हम कुकर में जितना हमने दाल और चावल लिया है उससे तीन गुना हम पानी ऐड करेंगे। खिचड़ी में थोड़ा पानी ज़्यादा लगता है, उस बात का हम ज़रूर ध्यान रखेंगे। जिस नाप से हमने चावल और दाल लिया है उसी नाप से हम तीन गुना पानी ऐड करेंगे। और अब हम इसमें आधी चम्मच haldi powder और swad anusar namak और एक टीस्पून जितना घी ऐड करेंगे और उसे तब तक उबलने देंगे जब तक इसमें एक बॉईल ना आ जाए। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब हम इसमें जब पानी उबल जाएगा तो इसमें हम जो दाल चावल धो के रखे थे उसे ऐड कर देंगे और सब चीज़ों को मिक्स करके कुकर की लीड को लगा के इसे तीन सीटी आने तक हम पका लेंगे। हमें इसे तीन सीटी आने तक पकाना है और जब तीन सीटी आ जाएगी तो गैस की फ्लेम को बंद करके इसे साइड में रख देंगे और जब ठंडा हो जाएगा और प्रेशर डाउन हो जाएगा बाद में हम इसे खोल के चेक कर लेंगे। तो देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी और यम्मी सी खिचड़ी बनके तैयार है। तो देखिए हमने कितना तीन गुना पानी ऐड किया था, तो देखिए हमारी परफेक्ट खिचड़ी बनके तैयार है। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे और अब कढ़ी बनाने की तैयारी करते हैं। तो कढ़ी बनाने के लिए हम सबसे पहले एक बाउल लेंगे और उसमें हम 1 cup खट्टा दही ऐड करेंगे। अब हम इसमें वन थर्ड कप बेसन ऐड करेंगे और यहाँ पे मैं गुजराती कढ़ी बना रही हूँ तो गुजराती कढ़ी थोड़ी पतली होती है। अगर आप थोड़ी गाढ़ी खाना चाहते हो तो आधा कप बेसन ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पे वन थर्ड कप बेसन लिया है। अब हम इसे अच्छे से दही के साथ मिक्स करेंगे। उसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए तो ये हमारी कढ़ी एकदम अच्छी बनेगी। और जब ये मिक्स हो जाएगा तो इसमें हम पानी ऐड कर देंगे और वापस से इसे मिक्स कर लेंगे।
और दूसरा पानी हम जब हम तड़का लगाएंगे उसके बाद में हम ऐड कर देंगे। तो देखिए हमारा घोल बनके तैयार है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और गैस की फ्लेम को चालू कर देंगे और इसमें एक चम्मच जितना ऑयल ऐड करेंगे। और ऑयल जब तक गर्म हो रहा है तब तक हम अदरक, लहसुन और मिर्च को कूट के तैयार कर लेते हैं। और इसे कूट के डालने से हमारी कढ़ी में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है, तो आप ज़रूर इसे कूट के ही डालिए। तो फ्रेंड्स, आप कढ़ी को अगर इस तरह से बनाएंगे तो आपकी कढ़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा और लाजवाब आएगा। तो देखिए हमारा मसाला कूट के रेडी है। तो अब हम जो हमने ऑयल गरम करने रखा था वो ऑयल हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया। तो उसमें हम 1 टीस्पून राई और 1 टीस्पून जीरा और थोड़े गड़-, खड़े गरम मसाले ऐड कर देंगे और 1 टीस्पून हींग ऐड करेंगे और 4-5 कड़ी पत्ता ऐड कर देंगे। कढ़ी में अगर कड़ी पत्ता ना हो तो अच्छा ही नहीं लगता है, तो इसलिए हम कड़ी पत्ता ज़रूर ऐड करेंगे। और जो मसाला हमने कूट के रखा था उसे भी हम मिक्स कर देंगे और सब चीज़ें को 1 मिनट के लिए भून लेंगे। और जब हमारा मसाला भून जाएगा तो इसमें हम जो हमने घोल बना के रखा था उसे हम ऐड कर देंगे और फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे। अब हम जितनी पतली कढ़ी बनाना चाहते हैं उतना पानी हम ऐड कर देंगे। तो gujaratikadi बहुत गाढ़ी नहीं होती, इसलिए यहाँ पे मैंने जितना घोल बनाया था उतना ही दूसरा मैंने पानी ऐड कर दिया। अब हम आधी टीस्पून जितनी हल्दी ऐड कर देंगे। अभी हमें नमक ऐड नहीं करना है और जब तक बॉयल आ रहा है तब तक हमें इसे चलाते हुए पकाना है। एक बॉयल आ जाने के बाद हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे तब तक उबलने देंगे जब तक इसमें से वाइट झाग ना हट जाए। और कढ़ी को बहुत ही अच्छे से कढ़ाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए आधा घंटा इसे कम से कम आप लो फ्लेम पे इसे पकने दीजिए, तो ही हमारी कढ़ी में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो देखिए द-, 5 से 10 मिनट हो गई है और इसमें बहुत ही अच्छे से बॉईल आ गया है। तो अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और 1 चम्मच जितना गुड़ ऐड करेंगे। और gujaratikadi में गुड़ ज़रूर ऐड करते हैं, इसलिए यहाँ पे मैं gujaratikadi बना रही हूँ तो मैंने इसमें गुड़ ऐड किया। अब हम सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे एक बार चला के बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे पकने देंगे।
और हमें इसे कम से कम आधे घंटे के लिए इसे पकाना है। और ये जब हमारी कढ़ी पक जाएगी तो इस, इसका पता हम ऐसे लगाएंगे कि ये जो जो वाइट फ्रोथ सब दिख रहे हैं वो सारे हट जाने चाहिए, तब हमारी कढ़ी समझिए कि पक चुकी है। तो देखिए यहाँ पे मेरी कढ़ी उबल रही है, तो मैं उससे ऊपर से तड़का लगाने के लिए एक तड़का पैन लूँगी और उसमें 1 टीस्पून जितना घी ऐड करूँगी। और जब घी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, हमें बहुत ही गर्म नहीं करना है घी को, और घी जब थोड़ा गर्म हो जाए तो उसमें चुटकी भर हींग और लाल मिर्च और 2 सूखी लाल मिर्च ऐड करके इस, इसे हम कढ़ी में ऊपर से डाल देंगे। ये तड़का लगाने से हमारी कढ़ी में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है, तो आप इसे ज़रूर इस तड़के को ज़रूर बना के डालिएगा। तो देखिए यहाँ पे हमारे सारे वाइट फ्रोथ हट गए और हमारी कढ़ी उबल के बहुत ही अच्छे से पक गई है। तो ऊपर से हम हरा धनिया काट के ऐड कर देंगे। और कढ़ी को अच्छे से उबालना बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए मैं आपको बार-बार बता रही हूँ कि आप इसे आधा घंटा कम से कम ज़रूर उबालिएगा। तो देखिए, तो देखिए हमारी यम्मी सी कढ़ी बनके तैयार है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अब हम इसे सर्व कर देते कढ़ी और खिचड़ी को। माड़ी। तो देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी और यम्मी और हेल्दी कढ़ी और खिचड़ी बनके तैयार है। तो इसे आप ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।